Hello friends, welcome to our channel Analytical Hub. आज हम स्टार्ट करेंगे Rearrangement reaction के अंदर थर्ड रिएक्शन जो है beckmann rearrangement reaction. चलिए स्टार्ट करते हैं इसके पॉइंट से। सबसे पहले ये beckmann rearrangement reaction होती क्या है, तो ऐसी रिएक्शन जिसके अंदर कीटोऑक्सिम एसिड्स की प्रेजेंस में, एसिड की प्रेजेंस में एन सब्सटीट्यूटेड अमाइड बना दे, एन सब्सटीट्यूटेड अमाइड बनाए, वो है beckmann rearrangement reaction. अब ये एसिड किस तरह के हो सकते हैं, एग्जाम्पल क्या है एसिड के, तो H two S O four, H C L, P two O five, S O C L two और, और क्या हो सकते हैं, H three P O three etcetera. इतने सारा के एसिड्स प्रेजेंट हो सकते हैं। और भी है इसके अलावा पी टू ओ फाइव के अलावा पी सी एल फाइव भी हो सकता है एक्सेट्रा। ये सारे एसिड्स है जो beckmann rearrangement reaction के अंदर यूज हो सकते होते हैं, ये नोट करेंगे आप, ठीक। अब नेक्स्ट पॉइंट, इस beckmann rearrangement reaction के अंदर होगा क्या कि जो माइग्रेशन होगा, जो माइग्रेशन होगा, जैसे beckmann जो माइग्रेशन होगा वो हमेशा एंटी होगा, जिसका माइग्रेशन होगा वो हमेशा एंटी होगा। एग्जाम्पल से समझेंगे। सबसे पहले आप इसका एक माइग्रेटरी एप्टीट्यूड देख लीजिए। माइग्रेटरी एप्टीट्यूड है H का ज़्यादा होगा एराइल से और एराइल का ज़्यादा होगा अल्काइल से, और अल्काइल में थ्री डिग्री का ज़्यादा होगा टू डिग्री से और टू डिग्री का ज़्यादा होगा वन डिग्री से। ये ध्यान रखेंगे आप माइग्रेटरी एप्टीट्यूड का ऑर्डर, ठीक है। अब इस ज-, इस beckmann Rearrangement reaction का आप एक सिंपल ओवरव्यू देखिए। क्या है सिंपल ओवरव्यू कि ये है हमारे पास कार्बोनाइल कंपाउंड। कार्बोनाइल कंपाउंड की रिएक्शन मैंने करवाई हाइड्रोक्सिल अमाइन से, हाइड्रोक्सिल अमाइन के साथ, तो क्या मुझे मिला, ये मिला मुझे कीटोऑक्सिम। अब इसी कीटोऑक्सिम की रिएक्शन मुझे एसिड के साथ करवानी है तो मुझे मिलेगा beckmann प्रोडक्ट।
Beckmann प्रोडक्ट मिलेगा। नोट करेंगे। फिर हम इसका मैकेनिज्म देखते हैं। देखेंगे Beckmann rearrangement रिएक्शन की मैकेनिज्म। देखिए क्या है मैकेनिज्म इसकी। तो सबसे पहले हमारे पास क्या था, एन सब्सटीट्यूटेड अमाइड। इस एन सब्सटीट्यूटेड अमाइड का हमें क्या करना है, तो देखिए इसमें आप जब अगर एसिड देंगे H plus, ठीक है, तो एसिड देने के कारण यहाँ पे आ जाएगा OH2, क्योंकि ये जो है ये ऑक्सीजन के लोन पेयर हाइड्रोजन को पकड़ेंगे, ठीक है, उसके बाद ये बन जाएगा। फिर इसका एलिमिनेशन होने के बाद नाइट्रोजन पे आएगा प्लस चार्ज, यह है M E H, M E H, M E H. अब देखिए जिसका माइग्रेशन होगा वो कैटायन से, वो कैटायन से या इस पॉजिटिव चार्ज से एंटी पर है, ठीक है, तो ये हाइड्रोजन माइग्रेट करेगा यहाँ पे। जैसे ही ये हाइड्रोजन वहाँ माइग्रेट करेगा नाइट्रोजन की ओर, तो क्या बनेगा, तो देखिए सी एम ई, ठीक है, एन और ये एच, यहाँ एच आ गया। देखिए वो माइग्रेट कर गया उसकी तरफ और वहाँ आ गया है एच, ठीक। अब क्या होगा वो देखेंगे। अब इस H plus, इस कार्बोकैटायन को बैलेंस करने के लिए हम लाएँगे H2O को। जैसे ही हम H2O को लेके आएँगे यहाँ पे आ जाएगा इस तरह से ये, ठीक है। अब ये यहाँ से निकल जाएगा और बन जाएगा M E C O H double bond N H. देखिए वो प्रोडक्ट बनी हमारे पास, वो ध्यान रखेंगे उसका, ठीक। फिर क्या होगा, तो ये देखिए अब ये, ये लोन पेयर यहाँ जाएँगे, ये यहाँ जाएगा, उसके बाद क्या बनेगा, तो देखिए M E C double bond O N negative charge और ये एच। हमें क्या बनाना है, एन सब्सटीट्यूटेड अमाइड बनाने हैं, और ये यहाँ एच, इस पे पॉजिटिव चार्ज, और आखिरी में ये एच एल बाहर निकल जाएगा और नाइट्रोजन पे जो नेगेटिव चार्ज है वो भी बैलेंस हो जाएगा और हमें मिल जाएगा एन सब्सटीट्यूटेड अमाइड। तो हुआ क्या इस रिएक्शन में कि Beckmann rearrangement reaction की मैकेनिज्म के अंदर सबसे पहले हम हाइड जो एन ये जो कीटो ऑक्सिम है उसमें हम H plus देंगे। एसिड हमने बताया कितने तरह के एसिड हो सकते हैं, उसमें से ये H plus इसको देगा। H plus देने के बाद ओ एच टू पे पॉजिटिव ओ एच टू बनेगा, ये बाहर निकलेगा, ये नाइट्रोजन पे पॉजिटिव चार्ज आया। इस पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए हाइड्रोजन यहाँ से माइग्रेट कर रहा है, और कौन माइग्रेट कर रहा है, जो एंटी है वो माइग्रेट कर रहा है। फिर ये माइग्रेट करने के बाद कार्बन पे आया पॉजिटिव चार्ज, फिर हमने वापस से वाटर दिया यहाँ पे, ये वाटर, ये जो लोन पेयर है ये यहाँ चले जाएंगे, जे ये यहाँ पे गया, ये बना। फिर H plus को बाहर निकालेंगे तो ये बनेगी स्पीशीज। उसके बाद फिर ये अपने लोन पे, हमें तो एन सब्सटीट्यूटेड अमाइड बनाना है, तो ऑक्सीजन अपने लोन पेयर इधर डोनेट करेगा और नाइट्रोजन पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा और अल्टीमेटली हमारी प्रोडक्ट ये बनेगी। इसे नोट करेंगे। ये है Beckmann rearrangement reaction की मैकेनिज्म। ठीक, अब हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं इसके। देखिए क्वेश्चन दिया है आपको, NO2 इधर दिया है, C M E। अब हम इसको मैकेनिज्म से ना सॉल्व करते हुए ट्रिक से सॉल्व करेंगे। देखिए, और यहाँ दिया है P2O5। ठीक है, चलिए देखिए माइग्रेट कौन करेगा, जो OH के एंटी में है। ठीक है, अब जो OH के एंटी में है वो माइग्रेट करता है। तो देखिए ट्रिक देखिए इसकी, आप पहले तो ये बना लीजिए जो है वैसे कि वैसा ही, इस पे कोई चेंज नहीं होगा। ये ऑक्सीजन देखिए एम ई उठ के यहाँ जाएगा नाइट्रोजन के पास, ठीक है, नाइट्रोजन के पास एम ई गया। ठीक है, ये हाइड्रोजन यहाँ दे दीजिए और यहाँ डबल बॉन्ड ओ लगा दीजिए। क्या करना है आपको, ये जो OH का H इधर देना है, OH के जो एंटी में है वो N से लगा देना है और ऑक्सीजन को कार्बन से लगा देना है, इस तरह से। तो आपकी ये प्रोडक्ट बनेगी। ठीक, और भी एग्जाम्पल है हमारे पास, वो भी हम करते हैं। जैसे ये पहला हुआ, दूसरा एग्जाम्पल मैं एग्जाम्पल लिख देता हूँ आपको, फिर हम करेंगे।
double bond C H, फिर दिया है यहाँ पे H double bond N O H, ठीक है। अब ये देखिए, ये है हमारे पास ऑक्सिम वाला, ठीक है, ये है ऑक्सिम। अब इसके एंटी में तो ये पूरा है, इसके एंटी में तो ये पूरा है जिसको मैं आर मान रहा हूं, इस पूरे सिस्टम को मैंने मान लिया आर। अब इसकी जो रिएक्शन है वो किससे, किसकी प्रेजेंस में है, पी टू ओ फाइव की प्रेजेंस में है। एच टू एस ओ फोर भी हो सकता है, जो एसिड दिया हो वो, ठीक है। तो क्या करेंगे, जो एंटी में होगा वो नाइट्रोजन से जुड़ जाएगा, ठीक है, जोड़ देता हूं मैं नाइट्रोजन से, पहले H और यहाँ पे ये पूरा R जोड़ दिया, और इस कार्बन से ऑलरेडी H लगा ही था, डबल बॉन्ड, ये प्रोडक्ट बनेगी। और R क्या है, ये पूरा ग्रुप, नोट करेंगे इसे। अब एक क्वेश्चन दिया हुआ है आपको, वो सॉल्व करना है हमें। देखिए क्या होता है, ये एक inter conversion of functional group वाला एग्जाम्पल है। देखिए क्या दिया है हमें एग्जाम्पल में, OH A बना, फिर कॉपर 250 डिग्री B बन रहा है, NH2OH C और फिर P2O5 D बना है। ये क्वेश्चन दिया है हमें को, हमको चलिए सॉल्व करते हैं, ठीक है। और हाँ ठीक, सबसे पहले H2 निकल दिया हुआ है, H2 निकल दिया है तो ये सारे जितने भी डबल बॉन्ड दिख रहे हैं रिंग के अंदर वो नहीं होंगे, यानी A कन्वर्ट, A क्या बनेगा हमारे पास, ये इस तरह से A बनेगा। फिर क्या दिया है, कॉपर 250 डिग्री पे, 250 डिग्री सेंटीग्रेड पे हमें हीट करना है। ये ट्वेल्थ क्लास का रिएक्शन है। इसके अंदर जब हम कॉपर देंगे अल्कोहल को तो वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा कीटोन में। सेकेंडरी अल्कोहल है ये, ये किस में कन्वर्ट हो गया, कीटोन में, ठीक है। फिर NH2OH दिया है, NH2OH यानी हाइड्रोक्सिल अमाइन, बेसिक रिएक्शन है अल्डिहाइड और कीटोन की, कि यहाँ पे N OH लग जाएगा, ये H2 और O एलिमिनेट हो जाएगा और ये बनेगा। अब देखिए ये हमारा beckmann rearrangement reaction का रिएजेंट रेडी हो चुका है। अब इसमें P2O5 दिया है, ठीक है, P2O5 जैसे ही दूँगा तो माइग्रेशन होगा। अब माइग्रेशन किसका करेंगे आप, जो इसके एंटी में हो। अब इसके एंटी में तो ये रिंग ही है और कोई नहीं है, देख लीजिए आप, ये कार्बन है और ये पूरी रिंग। अब ये पूरी रिंग नाइट्रोजन पे जाके जुड़ने जा, जुड़ जानी चाहिए। देखिए तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, अब देखते हैं। ये देखिए ये रिंग इसके एंटी में है, ये है OH और ये वाला और ये भी है। देखिए दोनों ध्यान से देखिए, ये माइग्रेट करेगा यहाँ पे इस तरह से, जैसे ही ये माइग्रेट करेगा इस तरह से तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, देखिए इसको मैं सिस्टमेटिक से और बताता हूँ। इसमें इसको मैं इतना तो नोट कर ही लिया होगा आपने। ये देखिए जैसे ही ये ऊपर गया, यहाँ पे आ जाइए P2O5, जैसे ही ऊपर गया तो क्या बनेगा, एन डबल बॉन्ड इस तरह से, देखिए, और यहाँ पे आ गया पॉजिटिव चार्ज, यहाँ OH तो था ही पहले से ही, ठीक है, ये यहाँ पे नहीं, यहाँ पे, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब इसको मुझे बैलेंस करना है। अब जब मैं इसको बैलेंस करूँगा तो अल्टीमेटली जो मेरा प्रोडक्ट बनेगा वो क्या बनेगा, तो ये देखिए एन, ये बनेगा कैप्रोलैक्टम। अब ये किस तरह से बना इसका हम मैकेनिज्म समझेंगे, पहले ये नोट करेंगे आप, फिर हम इसका मैकेनिज्म ड्रॉ करेंगे। अब हम इसका मैकेनिज्म देखते हैं। देखिए होगा क्या कि ये P2O5 इस OH को इसमें कन्वर्ट करेगा, ठीक। फिर उसके बाद क्या होगा, H2O बाहर जाएगा, H2O बाहर जाएगा, ये यहाँ पे जाएगा इस तरह से, एक मिनट, ठीक, एक दो तीन, यहाँ पॉजिटिव चार्ज। अब इसको जरा मैं रीअरेंज करके लिख लूँ, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज, इस पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए H2O आएगा, जिस तरह से हमने beckmann rearrangement में ही पढ़ा था, ये H2O आ जाएगा इस पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए। जैसे ही H2O आएगा, यहाँ पे एक H निकल जाना है अभी, जैसे ही एक H निकलेगा ये यहाँ, ये यहाँ, और ये H से जाएगा, ये H निकल जाएगा, यानी अल्टीमेटली हमारी जो प्रोडक्ट बनेगी वो बनेगा इस तरह से, कैप्रोलैक्टम। नोट करेंगे, सेवन मेंबर रिंग होगी है, इसे नोट करिए आप, ठीक। चलिए अब और एक और एग्जाम्पल हम करेंगे। देखिए एग्जाम्पल, एम ई दिया हुआ है और कुछ और N H two O H दिया है। सबसे पहले आप क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले देखिए अगर आपके पास beckmann जो कीटो ऑक्सिम नहीं है तो आपसे बनवाएगा। देखिए किसे, ये कीटोन है और ये हाइड्रोक्सिल अमाइन है, इन दोनों की रिएक्शन करेंगे हम तो यहाँ पे ये लग जाएगा। अब देखिए माइग्रेटरी ऑर्डर को, कौन है इसके एंटी में, एन, ये OH के एंटी में तो ये रिंग है पूरी, ठीक है, तो ये माइग्रेट करेगी, तो नाइट्रोजन से पहले तो आप H लगाएंगे, ठीक है। H लगाने के बाद क्या है, एक दो तीन, तीन कार्बन की आपको तीन कार्बन जोड़ने हैं आपको, तो ये एक दो तीन, तीन कार्बन जोड़े। फिर यहाँ पे एम ई था ही अपनी जगह पे, ओके, और यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ, इस तरह से आपकी प्रोडक्ट बनेगी। देखिए क्या किया, OH के एंटी में कौन है, ये पूरा, इसको मैं आर मान लेता हूं, ठीक है, ये आर है, तो ये आर माइग्रेट करेगा, यानी यहाँ पे आर लगेगा इस तरह से, और ये H इसको मिलेगा और O यहाँ पे इस वाले कार्बन पर आ जाएगा इस तरह से, तो ये आपकी होगी प्रोडक्ट, ठीक है। और यहां से यहां बनने पे एसिड होगा, और यहां पे एक लेविस एसिड दे दिया है, वो भी चल जाएगा, बस एसिड होना चाहिए। चलिए और क्वेश्चंस करेंगे हम, देखते हैं। क्वेश्चन दिया है आपको, ये एक सिक्स मेंबर रिंग दी है, उसके साथ फोर मेंबर रिंग फ्यूज दी हुई है, यहाँ पे NOH दिया है और बस इतना दिया है, और एसिड दे दिया है, एसिड में दिया है SOCl2, ठीक है, ये एसिड दिया है आपके पास।
ठीक, अब देखिए इस OH के एंटी में चलिए, तो यहाँ पे चलने के बाद यहाँ पे जो कार्बन है वो है CH2, और यहाँ पे चलेंगे तो यहाँ पे है 3 डिग्री कार्बन। तो अल्काइल ग्रुप के माइग्रेशन का ऑर्डर क्या था, 3 डिग्री, 2 डिग्री और 1 डिग्री। तो ये माइग्रेट करेगा, यानी ये यहाँ जाएगा इस तरह से। देखिए ये बनेगा इस तरह से। देखिए अब इसको रीअरेंज करके जरा अच्छे से लिखते हैं। कितने मेंबर रिंग है, पहले तो 6 मेंबर रिंग है, अब कितनी है, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5, 5 मेंबर रिंग है। ठीक है, 5 मेंबर रिंग के यहाँ पे नाइट्रोजन है, लगा दिया। नाइट्रोजन लगाने के बाद उससे क्या जुड़ा है अभी हाल फिलहाल में, तो उससे जुड़ा है OH। ठीक है, यहाँ डबल बॉन्ड है और यहाँ पॉजिटिव चार्ज है, यही कंडीशन है फिलहाल तो अपने पास। ठीक, अब इसको जरा अच्छे से मतलब और बैलेंस करके लिखेंगे। ठीक है, तो अब क्या करेंगे इसमें H2O वापस एसिड अपना कमाल दिखाएगा, एसिड H प्लस देगा उसको और ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। ये आया, यहाँ पे भी पॉजिटिव चार्ज। ठीक, अब ये OH2 एलिमिनेट होगा, जैसे ही OH2 एलिमिनेट होगा क्या बनेगा, ये पॉजिटिव चार्ज। देखिए अब इस पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए कौन आएगा, H2O, ये आया, फिर ये H प्लस निकल जाएगा, ये इस तरह से। ठीक है, अब ये यहां, ये यहां, ठीक, और ये जो नेगेटिव चार्ज आया है इस पे, इसको हम H प्लस दे के खुश कर देंगे। आपकी प्रोडक्ट ये होगी, नोट करेंगे इसे, ये है प्रोडक्ट। ठीक, तो जब हम इस वाले रिएजेंट की रिएक्शन एसिड के साथ कराएंगे तो प्रोडक्ट ये होगा।
ठीक है, चलिए अब हमने beckmann rearrangement तो देख लिया, अब हम पढ़ेंगे beckmann फ्रेगमेंटेशन। ठीक है, beckmann फ्रेगमेंटेशन क्या होता है तो देखते हैं। देखिए beckmann फ्रेगमेंटेशन में आप एक बात ध्यान रखेंगे कि अगर जो ऑक्सिम है या जो कीटो ऑक्सिम है उसके एंटी में अगर टर्शरी ग्रुप दिख जाए तो वहां पे आप करवाएंगे beckmann फ्रेगमेंटेशन। देखते हैं एग्जाम्पल से। एग्जाम्पल दिया है हमें C double bond N C M E M E M E और एम ई ओ एच, ये दिया है आपको। तो इन केस हम जो जनरली सोचते हैं वो क्या सोचेंगे कि ये थ्री डिग्री है, ये वन डिग्री है, migratory aptitude three degree two degree one degree है, तो यहाँ पे एसिड है, ठीक है, तो जनरली हम beckmann प्रोडक्ट बना देंगे इस तरह से। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है। तो फिर क्या होता है वो देखेंगे हम। देखिए इसमें होता है beckmann फ्रेगमेंटेशन। आपको पहचानना क्या है beckmann फ्रेगमेंटेशन के अंदर? beckmann फ्रेगमेंटेशन में आपको एक चीज जरूर ध्यान रखनी है कि आपका जो कीटो ऑक्सिम होगा, यानी ये जो ऑक्सिम वाला पार्ट होगा उसके पास में कोई ना कोई थ्री डिग्री कार्बन जरूर होगा। तो जैसे ही ये थ्री डिग्री कार्बन है, ये क्या करेगा, ये निकल जाएगा यहाँ से। देखिए किस तरह से ये निकलता है। देखिए ये जो है ये सीधा, ये मतलब इस तरह से। देखिए सबसे पहले एसिड देंगे आप इसे तो ये बन जाएगा N O H two C, ये इस तरह से बनेगा ओ एच टू प्लस। जैसे ही ये निकल जाएगा, जैसे ही ये निकल जाएगा तो होगा क्या, ये देखिए एन पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, लेकिन यहाँ पे प्लस आई इफेक्ट बहुत ज़्यादा है, इसकी वजह से ये बॉन्ड यहाँ ब्रेक हो जाएगा। जैसे ही ये बॉन्ड ब्रेक होगा यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, जैसे ये सॉरी यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा। अब ये नेगेटिव पॉजिटिव आपस में बॉन्ड बना लेंगे इस तरह से, तो क्या बन जाएगा, C triple bond C N M E, ethane nitrile ये बना, और ये कार्बोकैटायन थ्री डिग्री कार्बोकैटायन बाहर हो जाएगा इस तरह से। और बताता हूं इसको मैं आपको, देखिए देखिए क्वेश्चन दिया है आपको, फोर मेंबर्ड रिंग दी है, यहाँ एन ओ एच दिया है, यहाँ एम ई और यहाँ ये टू डिग्री है, ये थ्री डिग्री है, इसी तरह से ही होगा। तो करते क्या है टू डिग्री और थ्री डिग्री में, देखिए इसमें होगा क्या, ये बॉन्ड आप तोड़ देंगे, जैसे ही ये बॉन्ड आप तोड़ेंगे, देखिए ये दिया है, एसिड दिया है, ट्रिक देखिए आप तो बस इसको तोड़ देना है, ये यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड एन आ जाएगा और यहाँ पे एम ई एम ई और प्लस पॉजिटिव चार्ज आएगा, और इस पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करने के लिए कोई ना कोई न्यूक्लियोफाइल जरूर होगा, वो उसे बैलेंस कर देगा इसी तरह से। और है हमारे पास एग्जाम्पल, वो भी हम करेंगे। चलिए एक और एग्जाम्पल है beckmann फ्रेगमेंटेशन से रिलेटेड, उसे नोट करेंगे आप। देखिए क्वेश्चन दिया है आपके पास, ये दिया है, ये दिया है और यहाँ पे ये दिया, ये यहाँ पे जो ये बॉन्ड इधर इस तरह से एसिड दिया है, एसिटिक एसिड, ठीक है। अब देखिए beckmann करवाना है हमें, ये देखिए यहाँ से ये टू डिग्री, ये थ्री डिग्री, तो अब ये तोड़ देंगे, ये हिस्सा तोड़ देंगे आप। जैसे ही ये हिस्सा तोड़ेंगे तो क्या बनेगा, देखिए ये तो टूट ही गया है, ये यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड एन लगा देंगे और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा इस तरह से, ठीक। अब इसको जरा ढंग से लिखते हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच, फाइव मेंबर रिंग है ये। फाइव मेंबर रिंग में यहाँ से चालू करते हैं, एक, ये देखिए इस वाले से फर्स्ट और सेकंड, सेकंड से क्या जुड़ा है, एक दो, ठीक है, एक दो, ये एन जुड़ा है, ठीक है, one two three four five, तो one two three four five, five पे ये ग्रुप जुड़ा है इस तरह से, और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। अब इस पॉजिटिव चार्ज को बैलेंस करना है हमें, तो इस पॉजिटिव चार्ज को हम बैलेंस कर लेते हैं। ये देखिए ये एच है, ये चला जाएगा, ये अपनी कुर्बानी दे देगा, ये बन गया प्रोडक्ट, इसे नोट करेंगे आप। और हाँ, ये तो रह ही गया इसके ऊपर, हम्म, ये लगा लें, ठीक, ये भी नोट करेंगे आप। अब हम देखेंगे कुछ modified Beckmann rearrangement reaction. Modified Beckmann rearrangement reaction देखना है हमें। चलिए देखिए, हेडिंग लगा लेंगे आप, मॉडिफाइड beckmann rearrangement reaction.